देखिए इनका जो जन्म हैं 13 जनवरी 1911 को देरादुन में हुआ था जन्म आप जरूर ध्यान रखेगा 13 जनवरी 1911 में इनका जन्म हुआ इसमें हुआ देरादुन जो पहले उत्तर प्रदेश में था लेकिन अब इसमें उत्रा खंड में इनका जन्म हुआ इनकी प्रारंब प्रारंबिक सिक्षा आरंब हुए तथा इन्होंने 1928 में हाई इस्कूल याने 10th क्लास की परिच्छा उत्रिन कर ली तो मोटे तोर पर इनका जन्म कब हुआ तेरा जन्वरी 1911 को देरा दुन में इनका जन्म हुआ प्रारंबिक सिक्षा इन्होंने पी मिशन हाई इस्कूल में शिरू की 1928 में हाई इस्कूल की परिच्छा उत्रिन कर ली और इनकी जो म्रत्यू है वहां 12 मई 1993 में एहमदाबाद में इनकी मृत्यूप में अब देखते हैं इनकी रचना ङए देहें वेसे बहुत सारी रचना लेकिन कुछ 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 रचना मैं नहीं पर लिख लिए कि कुछ कवित आये कुछ और कवित आये दो रचना आ आपसे पूछता है परिक्छा में, तो कुछ कविता है कुछ और कविता है, काल तुझसे होड है, मेरि, काल तुझसे होड है, मेरी या इन की कुछी रचना है, तीसरी रचना, आप लिख सकते हैं ये पहला नम मदाल्साइए अब जो चोनी है, वहां बात बोलेगी, इस तरह दो प्रमुक लिगन मेरी और आन्त में आयेगा चोथी बात बोलेगी अब देखें पक्षम क्या है इनकी जो कविता है उनमें प्रेव और संदर्रे का भावव देखने को मिलता है तता साथिसाथ इन्होंने प्रकति चितरन एवं देजबक्ति की रशनाय भी जो देजबक्ति है रशनाय भी इनकी कवितां में देखने को मिलती है यहने की प्रकति का चितरन भी देखने को मिलता है और देजबक्ति की रशनाय भी इनकी कवितां में देखने को मिलती है तो सीधी से बात है सिंपल भाव आपक्षय क्या है कलापक्ष के अंदर क्या आएगा इन्होंने देखिए अलंकारों का पिरियों किया चंदो का पिरियों किया तता इनकी भासा कितनी तो इनकी जो भाहसा उसमें क्या है अतियंदसरल दिखता है और कही जागा ऊपर आत्यंदस जटिल भी दिखता है इन्हों ने अपनी कविता में वरनात्माग शितरात्मक सेलीका भी पिरियोग किया है तो यह था इनका कला पक्ष यह अब अन्तिम देख लोते हैं साइथी में स्थान समसेर भाद्दूर सिंग जी का साइथी में एक विश्ष्ष्ट इस्थान है वे जै परिचे हो ने लेखक परिचे हो नका साहित रिनी रहे दिया इसके लिए इनका साहिति में नोट कीजह यह रचनाए कि इसके बाद में भाव पक्षे पिराएगा आपका कला पक्षे साइटी में इस्थान तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नए महत पुन्न जीवन परीचे के साथ